हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। तो आजकल wriddhiman saha controversy बहुत चल रही है, तो उसको लेकर मैं आपको पूरा बताऊंगा कि क्या बात हुई, कहां से हुई और क्या मुद्दा था और Bcci ने क्या भरोसा दिया और राहुल द्रविड़ ने क्या कहा है wridhiman saha को जानने के लिए वीडियो में एंड तक जरूर जुड़े रहें। सबसे पहले हम बात करते हैं wridhiman saha ने न्यूजीलैंड के खिलाफ काफ़ी अच्छी इनिंग्स खेली थी और वहाँ पे उनकी राहुल द्रविड़ सर से बात हुई थी। उन्होंने उनको पहले ही मना कर दिया था कि अब वो यंग जो विकेट कीपर हैं उनको प्रेस करेंगे और यंग क्रिकेटर्स को ग्रूम करेंगे और विकेट कीपर्स भी नए ढूंढेंगे। कुछ टाइम पहले इंडियन टीम का जो स्क्वाड है वो अनाउंस हुआ टेस्ट का, इंडिया वर्सेस श्रीलंका का, उसमें wridhiman saha का नाम नहीं था, पुजारा का नहीं था, रहाणे का नहीं था, काफ़ी सारे खिलाड़ियों का नहीं था, ईशांत शर्मा का भी नहीं था। परंतु इसके बाद सबसे बड़ी controversy शुरू होती है कि journalist ने उनके साथ कैसा थोड़ा सा बिहेवियर किया। आप यहाँ मैसेज देख सकते हो क्या उनके बीच बातचीत हुई कि journalist ने उनको कहा कि क्या आप मेरे साथ interview कर सकते हो, ये अच्छा रहेगा और कि मैं आपको पुश नहीं कर सकता। परंतु उन्होंने यह कहा है कि जो इंडियन सिलेक्शन कमेटी है वो एक विकेट कीपर चुनेंगे और तुम्हें ऐसे journalist को चुनना पड़ेगा जो कि तुम्हारी सबसे ज़्यादा हेल्प करे। इनको मिस कॉल भी गई और इनको अगर रिप्लाई नहीं किया wridhiman saha ने तो इन्होंने उनको क्या रिप्लाई दिया ये भी आप देख सकते हो कि वो आप उनका कभी interview नहीं करेंगे और ये जो इंसल्ट की है इसको काइंडली नहीं लेंगे। एंड आप देख सकते हो इनके पीछे सोशल मीडिया पर, Twitter पर भी यह आ रहा है कि यह सब मैसेज किसने किए। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर क्या लोग रिएक्शन दे रहे हैं और wridhiman saha ने इस पर क्या कहा, जो उन्होंने Indian cricket के लिए इतना कंट्रीब्यूशन दिया है तो उन्हें ये फेस करना पड़ा है। रिस्पेक्टेड journalist उनके साथ ऐसे कर रहे हैं तो एक तरीके से बोल रहे हैं। और कुछ इंडियन क्रिकेटर्स ने इनका सपोर्ट भी किया है कि सबसे पहले हम बात करते हैं सहवाग ने क्या कहा। तो सहवाग ने कहा कि extremely sad such sense of entitlement, neither is he respect not a journalist just a चमचागिरी, यानी कि ये चमचा ही है और बहुत गलत बात है ये। उसके बाद रवि शास्त्री ने भी इनका सपोर्ट किया, ये भी देख सकते हो आप। रवि शास्त्री के बाद हरभजन ने भी कहा, हरभजन के बाद आर पी सिंह ने भी इनका सपोर्ट किया है और प्रज्ञान ओझा ने भी इनका सपोर्ट किया। तो आप समझ सकते हो। और Bcci ने तो खास तौर पे wridhiman saha से कह दिया है आप हमें journalist का नाम बताइए, हम आप आगे रूप से कार्रवाई करेंगे और जो भी होगा बता दिया जाएगा। और मैंने आपको पूरी controversy बता दी है कि कहाँ से शुरू हुई और इसके पीछे कौन है, ये आप comment बॉक्स में बता सकते हैं, क्या वही है या फिर कोई और है। किसी भी डोमेस्टिक लेवल के जो क्रिकेटर्स होते हैं, जो रणजी खेलते हैं या फिर कोई भी छोटे बड़े टूर्नामेंट खेलते हैं, तो उनसे भी ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। क्या ये तरीका होता है किसी भी क्रिकेटर से interview लेने का? मैंने बड़े-बड़े स्टार को देखा, बड़े-बड़े एंकर्स को देखा, बड़े-बड़े जो journalist रहे हैं उनको देखा, परंतु कोई इस तरह की ज़बरदस्ती नहीं करता। और यह शायद बहुत सबकी आंखें खोल दी हैं कि ऐसा भी होता है क्रिकेटर्स के साथ। इन्होंने तो स्क्रीनशॉट शेयर कर दिए। और राहुल द्रविड़ ने क्या कहा उनके बारे में ये भी मैं आपको बता दूं कि जो wridhiman saha ने comment किया है उसे बिल्कुल भी हर्ट नहीं है। उन्होंने उनको लेकर क्लैरिटी और ऑनेस्टी कर दी थी, उनके बारे में बता दिया था, उनको बता दिया था कि क्या करना है और Indian cricket कहाँ फोकस करने वाले हैं और राहुल द्रविड़ और जो रोहित शर्मा है वो कहाँ फोकस करने वाले हैं। तो इन्होंने पहले ही क्लैरिटी दे दी wridhiman saha को।
कि कहीं इनको बाद में थर्ड पर्सन से या फिर मीडिया से ना पता लगे कि इनकी जगह अब इंडियन टीम में बहुत मुश्किल होती जा रही है, क्योंकि यंगस्टर्स पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। I think जो मैंने आपको बताया wridhiman saha controversy से लेकर पूरा आपको समझ आ गया होगा, जहाँ पर जो Bcci के ऑफिशियल्स है उन्होंने भी कहा है कि वो भी इसका पूरी तह तक जाएंगे, किसने ऐसा किया उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, कुछ जानने को मिला हो तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ।